हेलो फ्रेंड, मैं anand raj आप सबके भी। देखिए आज हम ईवीएस का बहुत इंपॉर्टेंट pedagogy का क्वेश्चन लेके आए हैं, समझे। तो इसमें तीस क्वेश्चन का डिस्कस करेंगे, तो आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, आपको अच्छा से समझ आएगा, समझे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है, देखिए आपका चौबीस दिसंबर का क्वेश्चन है। तो चलिए आपका स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका कि प्राइमरी स्तर पर ईवीएस की पाठ्य पुस्तकों की रचना ध्यानपूर्वक की जाती है, जिससे विद्यार्थियों में सीखने सिखाने के दौरान गलत अवधारणा न बन जाए। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि प्राइमरी स्तर पर जो ईवीएस की पाठ्य पुस्तक बनाई जाती है उसको ध्यानपूर्वक रखा जाता है। क्यों ध्यानपूर्वक रखा जाता है कि देखिए आप कोई भी काम कीजिएगा तो उसमें ऐसा चीज़ शामिल कीजिएगा प्राइमरी स्तर पर कि बच्चा को न लगे कि हमको ये चीज़ उसको समझ से बाहर नहीं हो। अब मान लीजिए पाँचवा क्लास में अब दे दीजिएगा नौवां का कोई कोई क्वेश्चन, तो फिर वो नहीं बच्चा समझ पाएगा। तो ये कह रहा है कि प्राइमरी स्तर पर ईवीएस की पाठ्य पुस्तकों की रचना ध्यानपूर्वक की जाती है, जिससे विद्यार्थियों में सीखने सीखना सिखाने के दौरान गलत अवधारणा न बन पाए। आपके अनुसार पाठ्य पुस्तक की कौन सी विशेषता इसके लिए उपयुक्त है? पहला है कि प्रत्ययों का विस्तार किया जाता है जिससे स्पष्टीकरण हो सके तथा गलत प्रत्यय न बन। देखिए स्पष्टीकरण तो आपका हाई क्लास में चलता है, समझे। आपका प्राइमरी स्तर में स्पष्टीकरण या प्रत्यय का विस्तार ये सब चीज़ आपका नहीं चलता है, समझ गए। अगला है महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण तो आपको पता है, परिभाषा भी क्या होता है कि निगेटिव वर्ड है, समझे। अब बच गया तीसरा ऑप्शन कि ऐसे प्रत्यय जो कम आयु के बच्चों को समझ ना आए उन्हें परिचयात्मक स्तर पर दिया जाता है। यानी कहने का मतलब क्या हुआ कि ऐसे कॉन्सेप्ट हम वहाँ पर देंगे जो कम आयु के बच्चे, मतलब जो कम आयु के विद्यार्थी को जो समझना है उसे परिचयात्मक, यानी परिचय मतलब समझे, परिचय का मतलब समझते हैं यानी इंट्रोडक्टिव रूप में। जैसे आप कोई क्वेश्चन लिखते हैं या पहले परिचय लिखते हैं तो बच्चा को पहले हम परिचय रूप में देंगे, तब बच्चा जब हाई में जाएगा तब वहाँ उसको समझ आएगा। यानी पहले इंट्रोडक्शन, इसे आप देखते होंगे सिंपल कि जैसे आपका नाउन ही पढ़ना है तो नाउन मान लीजिए आपका तीसरा चौथा में पढ़ना है तो नाउन उसमें भी पढ़ना है, फिर टेंथ में भी नाउन पढ़ना है, तो जो फाइव सिक्स में जो नाइन्थ फोर फाइव में जो नाउन पढ़ना है, संज्ञा पढ़ना है, वो आपका परिचयात्मक रूप यानी इंट्रोडक्टिव रूप में रहता है, और इलेवेंथ ट्वेल्थ में वो आपका एक विस्तार रूप में रहता है, समझ गए। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा, समझे। इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा। इंग्लिश भी देख लीजिए, समझे कि concept which can not be perceived with the young student is given the introductive level, यानी वो क्या होना है, यहाँ परिचयात्मक का मतलब क्या हो गया आपका कि वो एकदम मतलब शुरुआती स्तर पर होना चाहिए, परिचयात्मक यानी परिचय इंट्रोडक्शन के रूप में होना चाहिए, समझे। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा, समझ गए। अगला क्वेश्चन है सतहत्तर नंबर कि सामुदायिक संसाधन को प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पढ़ाने का महत्वपूर्ण साधन माना जाता है क्योंकि, अब देखिए कह रहा है कि सामुदायिक संसाधन जो आपका होता है तो देखिए सस्ता है, ऐसा तो कोई आपका अथी में नहीं है कि सस्ता होता है, इसमें अनुभवी व्यक्ति होते हैं। ये अनुभवों से देखिए ये आपका सबसे बेटर ऑप्शन है कि ये अनुभवों से सीखने का क्या देता है, हमारा अवसर देता है, समझ गए। और ये आसानी से उपलब्ध ये तो चीज़ है नहीं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि ये अनुभवों से सीखने पर क्या देता है, अवसर देता है, यानी आपका सतहत्तर का क्या नंबर आंसर हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अठहत्तर नंबर कि कक्षा पाँच के ईवीएस के विद्यार्थी अनुमान लगाते हैं कि एक छोटे डिब्बे को भरने के लिए कितने चने की आवश्यकता होगी, इस क्रियाकलाप द्वारा कौन सी प्रक्रिया कौशल का विकास होगा। देखिए मान लीजिए एक डब्बा है तो बच्चा अनुमान ना लगाएगा कि इसमें कितना आ सकता है, वर्गीकरण का बात है ना, संप्रेषण का है, प्रयोग तो नहीं कर सकता है, समझे। ये एक तरह क्या करेगा आपका अनुमान लगाएगा, समझ गए। तो इसका आंसर आपका क्या नंबर हो जाएगा, चार नंबर हो जाएगा, समझ गए। नहीं अठहत्तर का चार नंबर हो जाएगा, समझ गए। अठहत्तर के बाद उनासी नंबर क्वेश्चन है आपका कि पेड़ पौधे एवं पशु, पेड़ पौधे एवं पशु परिवार एवं मित्र नामक थीम का हिस्सा यानी उप थीम है, इस प्रकार के स्थापन का कारण है। पहला ऑप्शन है विद्यार्थियों को इस योग बनाना है कि वे पेड़ पौधे एवं पशुओं को अपने परिवार का हिस्सा बनाए, एकदम सही बात है, इस योग बनाना, इसीलिए इसको हम लोग किसमें रखते हैं तो परिवार और मित्र में रखते हैं पेड़ पौधे को, समझे, ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। दूसरा है पेड़ पौधे एवं पशुओं के प्रति विद्यार्थियों में संवेदनशीलता का विकसित करना, ये भी आपका ऑप्शन सही है। फिर आपका सी नंबर है उन रूढ़िबद्ध धारणा को तोड़ना जिन जिनके अनुसार पेड़ पौधे एवं पशु हमारे परिवार का हिस्सा। देखिए ये तो आपका करा की धारणा ही को तोड़ना है कि पेड़ पशु हमारे हिस्से नहीं हो सकती, धारणा नहीं तोड़ना है, ये तो होते ही हैं, इसीलिए ये ऑप्शन क्या हो गया आपका गलत हो गया, ए और बी सही है, यानी आपका आंसर क्या हो गया आपका ए और बी सही है। देख लीजिए सी नंबर जो ऑप्शन है आपका, आपका बी में भी है, दो नंबर में, तीन नंबर, चार नंबर, इसलिए सी आपका निगेटिव है तो तीन को ऑप्शन तो ऐसा ही कट गया। तो आपका इस देख रहे हैं सी जो ऑप्शन है आपका यहाँ पर इसमें भी दिया है, इसमें भी दिया है, इसमें, तो तीन को ऑप्शन तो ऐसा ही कट गया, तो बच गया आंसर क्या हो जाएगा आपका ए और बी सही हो जाएगा, समझ गए। अगला क्वेश्चन है आपका कि प्राथमिक स्तर पर ईवीएस पढ़ाने का एक प्रमुख उद्देश्य विद्यार्थियों को इस योग बनाना है कि उसे किस योग बनाना है, समझे। तो इसमें ऑप्शन देखिएगा तो पहला करें वे वे ऐसे कौशल अर्जित करेंगे जिनसे वे स्वतंत्र से पर्यावरण बचाने, पर बचाने हेतु देखिए छोटा बच्चा है अभी, उसे बचाने हेतु पर्यावरण क्रियाकलाप, बच्चा को क्रियाकलाप करना है, एक्टिविटी करना है, लेकिन वो स्वतंत्र रूप से नहीं कर सकता है, समझे। दूसरा है उच्च प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण संबंधी प्रत्यय अर्जित करे। तीसरा है विद्यार्थियों को देखिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है आपका कि विद्यार्थियों को कक्षा की शिक्षा को स्कूल से बाहर के जीवन से जोड़ने में मदद करता है। सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका कौन है, अब परंपरागत विषय तो होता नहीं है, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका तीन नंबर हो जाएगा, समझ गए।
अगला क्वेश्चन है आपका इक्यासी नंबर कि कक्षा एक और दो में ईवीएस के लिए कोई निर्धारित पाठ्य पुस्तक नहीं है, निम्नलिखित में से इसका सबसे उपयुक्त कारण क्या है? तो इसका उपयुक्त कारण क्या है कि ईवीएस जो होता है क्या होता है, वो भाषा और गणित के साथ क्या होता है, एकीकृत होता है। समझिए ईवीएस क्या होता है, भाषा और गणित के साथ एकीकृत, यानी भाषा और गणित के माध्यम से ही बच्चा को कक्षा एक और दो में क्या पढ़ाते हैं, ईवीएस पढ़ाते हैं। समझ गए, यानी आपका इक्यासी का क्या नंबर हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बिरासी नंबर, कह रहा है कि विद्यार्थियों को पौधे एवं वृक्षों के प्रति संवेदनशील बनाने के लिए निम्न में कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त नीति है? तो देखिए सबसे पहले आपका क्या हो जाएगा कि देखिए नारा जो इसमें ऑप्शन दिया है, लकड़ी के गट्ठे को सॉरी लकड़ी के गट्ठे के गोदाम का भ्रमण करना, एकदम सही बात है। देखेंगे ना कि यहाँ पर देखो कैसे संवेदन मतलब इसको संरक्षित करके रखा गया है, समझ गए प्रति। उसके बाद है वनों को काटना है, पोस्टर तो आपका निगेटिव वर्ड होता है, पोस्टर नहीं बनवाना है। संरक्षण का नाटक करवाना ये भी ठीक है, पेड़ों को अपनाना देखभाल करना, यानी आपका ए सी डी देखिए किस ऑप्शन में, ए सी डी, यानी आप देख सकते हैं ए सी डी आपका क्या नंबर ऑप्शन में है, तो चार नंबर ऑप्शन में है, समझ गए। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, समझ गए। आपका बिरासी का एक नंबर आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है तिरासी नंबर कि एक ईवीएस एक ईवीएस के शिक्षक के लिए विद्यार्थियों के ईवीएस के ज्ञान का मूल्यांकन करते हुए निम्न में कौन सा पद्धति सही है? तो देखिए आपको पता है कि मानकीकृत टेस्ट तो लेना नहीं है, समझे, परीक्षा तो होगा नहीं, तो करा शिक्षक द्वारा बनाए उपकरण जो शिक्षक की अपनी शिक्षण के अनु शिक्षण के अनुकूल, शिक्षक के अपने शिक्षण के अनुकूल नहीं करना है, शिक्षक द्वारा बनाए गए उपकरण जो विद्यार्थी के शिक्षण प्रक्रिया और स्थानीय प्रसंगों क्या हो उसके अनुकूल हो, ये आपका सबसे बेस्ट ऑप्शन है, समझ गए कि विद्यार्थी का बात किया जा रहा है, समझ गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका तिरासी का चार नंबर हो जाएगा, समझे। चौरासी नंबर क्वेश्चन है आपका कि आदर्श रूप से निम्न में कौन सा विकल्प विद्यार्थियों द्वारा किए गए क्रियाकलापों के पश्चात उसके सीखने को दृढ़ करने के लिए होना चाहिए। तो देखिए सबसे अच्छा आपको कौन होना चाहिए, तो पहला ऑप्शन है आपका कराया कि आदर्श रूप से निम्न में कौन सा विकल्प, यानी आदर्श रूप से बोल रहा है कि निम्न में कौन सा विकल्प विद्यार्थियों द्वारा किए गए क्रियाकलाप के पश्चात उनके सीखने को दृढ़ होना चाहिए, मतलब सीखने को क्या बोल रहा है कि दृढ़ होना चाहिए, समझे। तो पहला ऑप्शन है आपका, समझे, पहला ऑप्शन है आपका कि घर पर किए गए क्रियाकलाप, दूसरा है शिक्षक द्वारा क्रियाकलापों का स्पष्टीकरण, तो आप भी जानते हैं कि निगेटिव वर्ड होता है। अगला है कक्षा में आपसी चर्चा, ये सबसे पॉजिटिव है, कक्षा में आपसी चर्चा करवाएंगे, समझे। एवीएस के कापी रिकॉर्ड बनवाना नहीं तो होगा नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, तीन नंबर हो जाएगा, समझ गए।
अगला है आपका विचार विमर्श पॉजिटिव होता है। अगला है आपका पचासी नंबर कि <clears throat> निम्न में किसका उपयोग ईवीएस के शिक्षकों द्वारा विद्यार्थियों के प्रमाणिक सीखने की क्षमता का, प्रमाणिक के लिए आपका पोर्टफोलियो का उपयोग किया जाता है, ये भी आपका पता है, समझे। तो तीन नंबर इसका आंसर हो जाएगा। अगला है आपका छियासी नंबर कि हम चीज़ कैसे बनाते हैं पढ़ाने में निम्नलिखित में कौन सी युक्ति अथवा स्रोत सबसे अधिक उपयुक्त है। तो देखिए पहला ऑप्शन है कि किसी ऐतिहासिक भवन का भ्रमण करना, उसका निर्माण सामग्री, स्कूल नमूने का पहचान। एकदम आपका बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। जैसे आटा से आप ए, ए, रोटी बनाते हैं तो वही चीज़ है कि घर जो निर्माण सामग्री है और नमूने जो बनना है तो ये चीज़ को दिखाना, तो हम चीज़ कैसे बनाते हैं चीज़ का पता चलता। सही ऑप्शन है। विभिन्न क्षेत्रों के लोगों द्वारा सिर पर धारण करने वाले पहना, पहनावे पर चर्चा कीजिएगा नहीं, बच्चा कच्चा पदार्थ से कैसे वो बनता है उस चीज़ पर चर्चा करवाना, वो हम चीज़ कैसे बनाते हैं। जैसे जो आपका कुम्हार होता है तो जो आपका मिट्टी से जो कुल्हड़ टाइप चाय वाला कुल्हड़ बनाता है, ये सब दिखा रहे थे चीज़ हम कैसे बना रहे हैं, ये चीज़ होता है। बर्तन के अनुप्रदर्शन ही होगा नहीं और औजार दिखाना है नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो एक नंबर हो जाएगा, समझे, यानी आपका छियासी का एक नंबर, एक नंबर आंसर हो जाएगा। सतासी क्वेश्चन कह रहा है कि तीसरी कक्षा के विद्यार्थी अपने परिवार के सदस्यों के विषय में सीखते हुए चौथी कक्षा में परिवार वृक्ष की ओर बढ़ते हैं तथा पांचवीं कक्षा में परिवार परगमन के विचार, विचार की तरफ बढ़ते हैं। इस थीम में परिचर्या का उपागम क्या है? तो देखिए अमूर्त से तो मूर्त होता नहीं, आपको भी पता है। वैश्विक से स्थानिक नहीं, स्थानिक से आपका क्या हो जाएगा, वैश्विक यहाँ पर आंसर हो जाएगा, समझे, यानी हम स्थानिक से वैश्विक की तरफ बढ़ रहे हैं, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा, सतासी का तीन नंबर हो जाएगा। अठासी क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में कौन सा वे तत्व एक अध्यापक को पर्यावरण अध्ययन के पाठ्य योजना में रखने के लिए विचार करता है। तो देखिए आपको पता है कि बच्चा को आप सुनिए, यहाँ पर आपका है जो क्वेश्चन है आपका, अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन से तत्व एक अध्यापक को पर्यावरण अध्ययन के पाठ्य योजना में रखने के विचार करना चाहिए। तो आपको पता है कि जो पर्यावरण अध्ययन में हम रखते हैं तो क्या-क्या रख सकते हैं, समझे। तो पहला आपका ऑप्शन दिया हुआ है कि देखिए आप लोग पाठ्य योजना बनाते होंगे तो विशिष्ट उद्देश्य रखते ही रखते हैं, छात्रों के पर्यावरण सजगता यानी पर्यावरण के बारे में जो सामान्य जानकारी उसको भी रखते हैं। देखिए प्रमुख, प्रमुख अवधारणा और प्रक्रिया कौशल इसको में शामिल नहीं करते हैं हम लोग, समझ गए। ये ऑप्शन गलत हो गया। समान उद्देश्य को भी शामिल करते हैं, यानी ए बी डी आपका सही हो जाएगा, सी क्या हो गया आपका गलत हो गया, समझे। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए ए इसका आंसर आपका, अरे एक मिनट रुकिए, तो करा है कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक अध्यापक को, सॉरी सजगता जो होगा ना, एक मिनट रुकिए, निम्नलिखित में करा है कौन सा एक तत्व एक अध्यापक को, अच्छा अध्यापक को बोल रहा है तो पर्यावरण अध्ययन के आप पाठ्य योजना में रखने का विचार नहीं करता। देखिए तो हम लोग विशिष्ट उद्देश्य तो रखते हैं, समान उद्देश्य रखते हैं, यानी ए डी सही है, समझे। तो ए डी सही है आपका, तो ए डी तो आपका जो सही है, तो ए डी तो आपका यही एक ऑप्शन में दिया हुआ है, ये सब में तो दो दो डी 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 दिया नहीं है, समझे। अब बच गया सी, तो सी कह रहा है कि प्रमुख अवधारणा और प्रक्रिया कौशल क्या करते हैं इसमें शामिल करते हैं। तो जो भी हमारा टीचर का जो स्किल होता है, कैसे पढ़ाना है, किस शिक्षण विधि से पढ़ाना है, वो तो रहता ही रहता है। प्रक्रिया कौशल ऐसे भी पॉजिटिव होता है, और, और छात्रों की पर्यावरण सजगता, तो ये आपका ऑप्शन के अकॉर्डिंग थोड़ा ये सही हो सकता है, समझे। तो लेकिन आपका क्या है कि ऑप्शन में तो ऐसा दिया नहीं है, समझे। तो आपका समान उद्देश्य शामिल करते हैं, इसका चार नंबर आपका ए सी डी सही हो जाएगा, समझ गए। अगला क्वेश्चन है नवासी नंबर कि दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में कौन सी युक्ति पर्यावरण अध्ययन के लिए सबसे उपयुक्त होगी। तो दृष्टिबाधित है, श्रव्य पाठ्य पुस्तक तैयार किया जाए, ये भी सही है। स्पर्श वस्तुएं या बड़े अक्षरों में विषय वस्तु का उपयोग करना, ये भी सही है। अवधारणाओं की सरल चित्रों तथा मूर्त, मूर्त या ठोस वस्तुओं का व्याख्या किया जाए, ये भी आपका सही हो सकता है। जहाँ तक संभव है पाठ्य अधिक से अधिक मूर्त नीचे जाए, यानी इसमें आपको क्या लग रहा है नवासी में कि आपका चा मतलब जो, अच्छा एगो चीज व्याख्या किया जाए, यहाँ व्याख्या का बात करा इसीलिए ऑप्शन यहाँ पर सुनिए, ये तो आपका सही है, ये भी सही है, लेकिन इसमें बोला अवधारणा की सरल चित्रों द्वारा चित्र, तो चित्र तो दृष्टिबाधित देखेगा नहीं, तो ये तो आपका गलत हो जाएगा, चित्र का बात कर रहा है इसीलिए यहाँ पर क्या हो गया, ये गलत हो गया, समझ गए। यहाँ पर है अधिक से अधिक मूर्त निश्चित किया जाए, मूर्त मतलब एक ठोस के रूप में उसको किया जाए, नहीं ए बी यहाँ पर डी सही हो जाएगा, समझे। यानी इसका आंसर चार नंबर हो जाएगा। यहाँ पर चित्र दे दिया है, बच्चा दृष्टिबाधित है तो चित्र नहीं देख पाएगा, समझे। अब व्याख्या भी किया जा रहा है इसलिए भी गलत हो गया। आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो ए बी और डी सही हो जाएगा, समझे। लास्ट क्वेश्चन है नब्बे नंबर कि सलीम प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थी को जल विषय पढ़ाने के लिए क्षेत्र भ्रमण करना चाहता है, तो कौन सा जगह उचित होगा। तो देखिए जल भ्रमण के लिए कहाँ कहाँ ले जा सकता है, तो जल संचय यंत्र तक जोहर भी होता है, बावा-, बावारी आपका कर्नाटक का है जल संचय, और खेजरी तो एक पेड़ के नाम है, तो खेजरी आपका गलत है, तो खेजरी गलत है, यानी ए बी सी इसका क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा, समझे। ए बी सी सही हो जाएगा, ए ई तीन चार नंबर हो जाएगा ए बी सी। अब हम लोग आते हैं पंद्रह ये क्वेश्चन हो गया, अब आते हैं हम लोग सत्ताईस तारीख के क्वेश्चन में, समझ गए। अब आते हैं हम लोग कै तारीख के क्वेश्चन में, तो सत्ताईस तारीख के क्वेश्चन में, समझ गए।
एक मिनट, मिनट आते हैं हम लोग अब सत्ताईस तारीख के क्वेश्चन में, समझ गए। तो चलिए अब सत्ताईस तारीख के क्वेश्चन थोड़ा हल्का है, आइए इसको देखते हैं। क्वेश्चन है आपका कि ईवीएस की प्रकृति क्या है। आपको ही पता है ईवीएस क्या है, एक आपका एकीकृत प्रकृति होता है। कैसा प्रकृति है? इंटीग्रेटेड होता है। कौन कौन सब्जेक्ट का? तीन सब्जेक्ट का, आपका सामाजिक विज्ञान, विज्ञान का, उसके बाद सामान्य अध्ययन का, सोशल साइंस का, और फिर पर्यावरण अध्ययन का। सामाजिक विज्ञान, विज्ञान और आपका पर्यावरण अध्ययन, ये छिहत्तर का एक नंबर आंसर हो जाएगा। सतहत्तर क्वेश्चन है कि ईवीएस का पाठ्यक्रम थीम पर आधारित है, क्योंकि क्यों थीम पर आधारित है? तो कह रहा है कि थीम छात्रों में पर्यावरण के बारे में एक संयुक्त एवं अंतर संबंधित समझ को विकसित करता है। ये सही हो सकता है आपका, आसानी से नहीं है आपका। छात्र ईवीएस को, छात्र ईवीएस को देखिए, छात्र ईवीएस को, ईवीएस छात्र को सीखने में शामिल, इसलिए गलत हो गया। और सीखने को सरलता ये तो आपका होगा नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक नंबर सबसे बेटर है। अगला क्वेश्चन अठहत्तर है कि कक्षा तीन से पाँच तक ईवीएस के विषय के रूप में विज्ञान, सामाजिक विज्ञान एवं पर्यावरण की अनुशंसा की थी, तो एनसीएफ दो हज़ार पाँच किया था। समझिए चार एनसीएफ आप आया है, फर्स्ट चार पाँच एनसीएफ जय हो। एनसीएफ उन्नीस सौ पचहत्तर पहला एनसीएफ, फिर उन्नीस सौ अस्सी में, समझे उन्नीस सौ अस्सी, फिर उन्नीस सौ अट्ठासी में, फिर आपका दो हज़ार में, और फिर दो हज़ार पाँच में, इतना एनसीएफ आपका आया हुआ है। तो एनसीएफ दो हज़ार पाँच में ये कहा गया है, समझे, यानी आंसर क्या होगा अठहत्तर का दो नंबर। अठहत्तर के उन्नासी क्वेश्चन है कि एक ईवीएस की अध्यापिका के लिए अपनी ईवीएस कक्षा में निम्न में कौन सी सर्वाधिक चुनौतीपूर्ण कार्य है? तो देखिए भिन्न भिन्न छात्रों को संबोधित करना सबसे चुनौतीपूर्ण कार्य है, समझे, मतलब भिन्न भिन्न छात्रों को संबोधित करना, सबको जरूरतों को पूरा करना सबसे चुनौतीपूर्ण काम है। नवासी का तीन नंबर हो जाएगा। अस्सी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में किस प्रकार का सीखना ईवीएस कक्षाओं के लिए उपयुक्त है? तो आपको पता है कि देखिए रटना तो इससे ई गलत हो गया, समझे। अब एगो चीज़ बताइए, और विवरण द्वारा भी सीखना नहीं होता है, समझे। देखिए रट कर सीखना दिया है, यहाँ रट कर सीखना नहीं है, रटना को हतोत्साहित किया गया। इसको इंग्लिश देखिएगा तब पता चलेगा, लिखा है ना डिस्कॉर्जिंग रोट लर्निंग, यानी रटना को क्या करना है, हतोत्साहित करना है, समझे। रटना को क्या करना है, हतोत्साहित करना, हतोत्साहित करना है, समझ गए। रटना को क्या करना है, हतोत्साहित करना है। तो क्या है आपका, ये आपका पॉजिटिव चीज़ ना है, सही कह रहा है कि हम रटना को हतोत्साहित करेंगे नहीं, सही बात है, यानी आपका ये भी सही है ऑप्शन। या हिंदी में क्या होगा, यहाँ रटना को हतोत्साहित सीखना नहीं, रटना को क्या करना है, हतोत्साहित करना है, समझ गए। तो ये भी सही हो जाएगा और आपका सी सही होगा, यानी सी डी इसका आंसर हो जाएगा, समझ गए। सॉरी सी डी बोल रहे हैं, सॉरी परिभाषा निगेटिव हो गया, ए भी निगेटिव हो गया, तो स्वयं करके सीखना और रटना, यानी ए और डी इसका क्या हो जाएगा, दो नंबर हो जाएगा। देखिए अब आपका देखिए सी जो है ना, तो देखिए तीन गो ऑप्शन में होगा, सी आपका देख रहे हैं, इसीलिए आपका तो सी सी गलत हो गया, तो बच गया कौन ऑप्शन आपका, ए और डी सही है, समझ गए। अगला क्वेश्चन है इक्यासी नंबर कि ईवीएस के पाठ्यक्रम में हम हम चीज़ कैसे बनाते हैं और करते हैं, क्या है, तो हमारा ये थीम है, ये क्या है हमारा थीम है। अगला है आपका बिरासी नंबर कि पशुओं के संरक्षण के लिए के विषय में छात्रों को संवेदित करने की किसी नीति को खोज कीजिए। तो आप कौन कौन नीति का खोज कर सकते हैं, तो प्रयोग आप नहीं कर सकते हैं, अथी करना है सम, उसको संवेदित करना है तो प्रयोग उस पर जाके नहीं करना है। कहानी हो सकता है इसमें, समझे, ये हो सकता है और आपका कविता भी हो सकता है। तो आपका क्या हो जाएगा, आपका बिरासी का ए हो जाएगा, सी हो जाएगा, डी हो जाएगा, समझे। आपका बी गलत है, समझे, बी आपका ए सी डी हो जाएगा, यानी आपका क्या नंबर आंसर हो जाएगा, तो दो नंबर हो जाएगा, समझ गए। यानी आपका बिरासी का आंसर क्या नंबर हो जाएगा, तो दो नंबर हो जाएगा, समझ गए। अगला है आपका तिरासी नंबर क्वेश्चन कि कक्षाओं में ईवीएस क्रियाकलापों का संचालन करने का उद्देश्य क्या है। तो पहला ऑप्शन है छात्रों में अन्वेषण करना, एकदम सही बात है। स्मरण तो आपका निगेटिव वर्ड है। क्रियात्मक कौशल का विकास ये भी सही है, छात्रों को संदेह करना, यानी डी देखिए गलत है और डी आपका तीन गो ऑप्शन ने दिया है, ए गलत हो गया तो बच गया कौन, आपका आंसर हो गया ए बी सी हो गया, समझ गए। चौरासी क्वेश्चन है कि छात्रों द्वारा पूछे गए प्रश्न की ईवीएस शिक्षा प्राप्ति का महत्वपूर्ण सूचक है, क्योंकि क्यों सूचक है, तो देखिए प्रश्न छात्रों के ज्ञान में आकलन में मदद करता है, अभिव्यक्ति का देता है, जिज्ञासा का, लेकिन क्रियात्मक कौशलों का मूल्यांकन नहीं करता है। प्रश्न जो होता है कि बच्चा क्या करना चाहता है इसका नहीं करता है। तो आपका डी क्या है, आपका गलत दिया हुआ है, डी क्या दिया हुआ है आपका गलत दिया हुआ है, समझे। तो आपका ए बी सी यानी प्रश्न छात्रों के ज्ञान के आकलन में मदद करता है, यानी ए बी सी सही हो जाएगा, समझ गए, यानी ए बी सी सही हो जाएगा। अगला है आपका पचासी कि ईवीएस का विद्यार्थी शिक्षक द्वारा दिए गए समाधान का विश्लेषण करता है। विश्लेषण क्या है, तो विश्लेषण क्या होता है आपका, ना सामाजिक होगा ना उत्पाद होगा, बच गया प्रक्रिया और संज्ञानात्मक रूप से हम कर सकते हैं, यानी ए और बी इसका आंसर। उत्पाद तो निगेटिव वर्ड होता है, मनोसामाजिक तो इस विश्लेषण का ना बात कर रहा है, तो आपका ए और बी सही हो जाएगा, यानी आपका पचासी का एक नंबर हो जाएगा। छियासी क्वेश्चन कह रहा है कि पाठ्य पुस्तकों एवं शिक्षकों के अतिरिक्त निम्न में कौन ईवीएस का शिक्षा का एक अच्छा साधन हो सकता है। तो आपको पता है कि समाचार पत्र हो सकता है, समुदाय के सदस्य हो सकते हैं, समझे। और कह रहा है कि ईवीएस के शिक्षा का एक अच्छा शिक्षा देने का, समझे। तो आपका देखिए शिक्षा देने का बोल रहा है, दे शिक्षा का एक अच्छा साधन हो सकता है, शिक्षा का मतलब एक प्राप्त करने का। तो देखिए क्रियाकलाप द्वारा बच्चा क्या करता है, कि वो कुछ सीख सकता है, वो साधन नहीं हो सकता है क्रियाकलाप, वो किया जाता है, एक्टिविटी है, समझे। तो यहाँ पर आपका ए और बी सिर्फ सही हो जाएगा, समझे। यानी आपका कविता से तो नहीं बच्चा सीखता है, तो ए बी इसका क्या आंसर हो जाएगा। लेकिन वही कहा था कि किसके द्वारा बच्चा सीख सकता है, समझे, तो आपका तब आपका डी हो जाएगा। लेकिन कह रहा है कि शिक्षा का अच्छा साधन हो सकता है, तो आपका समाचार पत्र और समुदाय के सदस्य हो सकते हैं। ये छियासी का ए बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सतासी की निम्न में किन विषयों की चर्चा ईवीएस की कक्षा में होनी चाहिए? तो आपका पेट्रोल का दर कर सकते हैं, पशुओं का संरक्षण में बात कर आपका जल पर, लेकिन ये सांद्रण का बीज का अनुकरण में कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण ये उच्च क्लास का है, समझे। तो डी गलत है आपका। अब देख लीजिए ए बी सी सही हो जाएगा। अब देख लीजिए इसमें डी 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 दिया तो तीनों गलत हो गया, बच गया ए बी सी सही हो गया। अठासी क्वेश्चन है आपका कि निम्न में कौन सा ईवीएस के मूल्यांकन में सामाजिक कौशलों का सूचक हो सकता है? सामाजिक कौशल का तो आपको पता है, सामाजिक यानी साझा तथा मिलजुल कर कार्य करना यह सूचक हो सकता है, यानी तीन नंबर इसका अठासी का आंसर हो जाएगा। नवासी क्वेश्चन है कि रंगों के आधार पर पशुओं को वर्गीकृत नहीं क्या है? तो ये आपका सीखने का क्या है, एक उद्देश्य है, समझिए क्या है, उद्देश्य है, समझ गए। यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा इसका नवासी का, तो एक नंबर हो जाएगा। अब लास्ट क्वेश्चन आपका है नब्बे कि करा है कि शिक्षिका द्वारा उन, उनके ईवीएस, ईवीएस छात्रों का मूल्यांकन उनके अवलोकन द्वारा उनसे प्रश्न पूछकर चित्र बनाने में उनकी भागीदारी तथा विचार विमर्श में हिस्सा लेने और उनके उपरांत द्वारा इकाई परीक्षण करना ये क्या दर्शाता है? तो ये हमारा क्या दर्शाता है, क्योंकि करा है कि मूल्यांकन शिक्षिका द्वारा उनके ईवीएस छात्रों का मूल्यांकन उनके अवलोकन द्वारा प्रश्न पूछ के, तो ये क्या रहा, शिक्षिका विद्यालय आधारित मूल्यांकन का प्रयोग कर रही है, समझे। इसका आंसर तीन नंबर हो जाएगा, समझ गए। तो ऐसे आपका हो गया, ऐसे हम और करवा देंगे, समझ गए। Thank you.